हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक और फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो शादी समारोह हो रहे हैं उन समारोह में जो 100 लोगों को बुलाने की गाइडलाइन सरकार ने जारी की है, तो उन 100 लोगों को बुलाने के लिए क्या सरकार से अनुमति लेना ज़रूरी है कि आपके यहाँ शादी है और सरकार से अनुमति लेना इसके लिए क्या अनिवार्य है? तो दोस्तों इस वीडियो में इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू कर लिए तो सारी चीज़ों को समझ लेते हैं। दोस्तों हम सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या है उत्तर प्रदेश सरकार की गाइडलाइन। दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार के अनुसार आप किसी भी शहर में रहते हो उत्तर प्रदेश के, तो दोस्तों आपको अनुमति लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपके यहाँ 100 लोगों से ज़्यादा की भीड़ ना हो पाए। दोस्तों यदि आपके यहाँ 100 लोगों से ज़्यादा की भीड़ होती है और दोस्तों जब कोई निगरानी करने आता है कोई भी अधिकारी, तो दोस्तों आपके अगेंस्ट सख्त कार्रवाई की जा सकती है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा उत्तर प्रदेश सरकार ने जो जिला मजिस्ट्रेट हैं उनको जिम्मेदारी सौंपी है कि वो निगरानी करेंगे सभी शादियों की और दोस्तों चेक करेंगे कि वहाँ पर 100 से ज़्यादा लोग हैं कि नहीं। और अगर दोस्तों 100 से ज़्यादा लोग पाए जाते हैं तो दोस्तों सख्त कार्रवाई की जा सकती है। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और दोस्तों जो भी आपके यहाँ शादी है दोस्तों वहाँ पर अनिवार्यता रहनी चाहिए कि वहाँ पर फेस मास्क लगाए हों सभी लोग और दोस्तों हैंड को सैनिटाइज करने की व्यवस्था हो। और दोस्तों जो ये बेसिक बेसिक चीज़ें इनकी अनिवार्यता रखी गई है। दोस्तों यदि कोई आपकी प्रॉब्लम है तो दोस्तों नीचे comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं, उसका हम आपको बहुत ही रिप्लाई कर देंगे। और दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे काफ़ी वीडियोस लाते रहते हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।